हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। आप हमेशा कहते हैं सर ऐसा सेक्टर और सेक्टर के स्टॉक बताएं जो फ्यूचर का हो, लेकिन सवाल ये आता है हम तो बता देंगे, लेकिन क्या फ्यूचर का, फ्यूचर का मतलब पाँच से दस साल के लिए क्या आप होल्ड कर पाएंगे? और ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें सिर्फ अंबानी अदानी ही नहीं, महेंद्र सिंह धोनी जैसे प्लेयर भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और काफ़ी सारे लोग इस सेक्टर में फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि यही है फ्यूचर। क्योंकि इंडिया में इस सेक्टर की ग्रोथ रुकी हुई थी, लेकिन अब सरकार की दरियादिली कहिए, सरकार ने इसके पोटेंशियल को समझा है, जिसपे कई सारे रूल रेगुलेशन में भयंकर वाले बदलाव लाए हैं, जिससे ये सेक्टर लोगों के लिए पसंदीदा बनता जा रहा है। क्या आपने गेस किया? अगर गेस किया हो तो कमेंट तो बताइए कौन सा सेक्टर है। देखिए, पब्लिक लाइफ में drone की उपयोगिता लगातार बढ़ रही है और भारत सरकार भी बढ़ावा दे रही है, drone पॉलिसी को उदार बना रही है। अब drone सिर्फ डिफेंस सेक्टर के लिए नहीं है, बल्कि कृषि, हेल्थ केयर, टूरिज्म, दूसरे सेक्टर में भी यूज हो रहा है। वहीं drone मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में भी बहुत तेजी से बदलाव हो रहे हैं, कंपनियां पैसा लगा रही हैं। दूसरे देश अब drone का इस्तेमाल हमला करने के लिए भी कर रहे हैं। जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर drone से हमला हुआ। इससे पहले भी गलवान अटैक में चाइना ने भी drone का ही इस्तेमाल किया था। चाइना के अलावा दुनिया के और भी बड़े-बड़े देश जैसे अमेरिका, जापान, रशिया आज drone टेक्नोलॉजी पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है भविष्य में जिस देश के पास जबरदस्त drone टेक्नोलॉजी होगी वो भविष्य में लॉजिस्टिक, ट्रांसपोर्ट, सेफ्टी के मामले में बेहतरीन होगा। और भारत सरकार इस चीज को समझ चुकी है और इसीलिए drone के व्यापक इस्तेमाल पर फोकस कर रही है, जिसमें कृषि, स्वास्थ्य और अन्य हर क्षेत्र में अनुमति दी जा रही है। करें। जुलाई 2021 में नई पॉलिसी आई थी, drone कवरेज को 300 किलोमीटर से बढ़ाकर 500 किलोमीटर कर दिया गया। भारत सरकार ई कॉमर्स के सप्लाई चेन सिस्टम में भी drone के यूज की मंजूरी दे सकती है। जल्दी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसी कंपनियां drone से उड़ते हुए डिलीवर करती नजर आएंगी और आपके घर पर पहुंच जाएगा आपका डिलीवरी। अगले 10 साल में drone टैक्सी भी देश में देखने को मिल सकती है। इसके साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र में जहां हॉस्पिटल नहीं है, मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, वहां पर drone की मदद से मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी। पीएम मोदी ने कहा है कि 2030 तक भारत drone हब बनेगा। drone इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए 30 सितंबर 2021 को पीएलआई स्कीम भी शुरू की गई। 20 अप्रैल तक 14 कंपनियां जो है वो क्वालिफाई कर चुकी हैं। यानी अगर आप एक ऐसे इन्वेस्टर हैं जो फ्यूचर पर नजर रखते हैं, रिटर्न की उम्मीद करते हैं, तो कुछ स्टॉक आपके लिए। उससे पहले बता दूं, मुकेश अंबानी पहले से drone इंडस्ट्री में वर्क कर रहे थे, दो स्टार्टअप उनके अंदर थे। वहीं पर अदानी जी भी अब आ गए हैं। अदानी इंटरप्राइज ने कृषि drone स्टार्टअप जनरल एरोनॉटिक्स में 50% की इक्विटी हिस्सेदारी खरीदने के लिए समझौता किया है। अदानी इंटरप्राइजेज की तरह रतन इंडिया इंटरप्राइजेज ने भी भारत की अग्रणी drone निर्माण company Throttle Aerospace System Private Limited में 60% की हिस्सेदारी ली है। यानी कुछ कहानी शुरू हुई थी ईवी में और अब वो होता दिख रहा है drone में। अब यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि सिर्फ स्टॉक के नाम देखकर कभी भी इन्वेस्ट ना करें, पहले कंपनी को देखें, समझें, जानें, तब इन्वेस्ट करें, क्योंकि एक्चुअली अभी इन कंपनियों का रेवेन्यू drone से आना शुरू नहीं हुआ है, क्योंकि कोई भी कंपनी डायरेक्ट drone में काम करने वाली नहीं है। सब या तो अपने सब्सिडरी के वाया काम कर रही है या किसी स्टार्टअप में हिस्सेदारी खरीद रही है, यानी सिर्फ और सिर्फ drone स्पेसिफिक काम करने वाली लिस्टेड कंपनी नहीं है जिसका हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू drone से आता हो। इसलिए ये भी कमाल करेंगी तो वक्त लगेगा, ये सबसे पहले क्लियर होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं है, बस सिर्फ बता दिया जाता है कि ये drone कंपनी है, वो ये सोच के पैसा लगाते हैं, बाद में पता चलता है अभी तो रेवेन्यू नहीं आ रहा है और फिर परेशान हो जाते हैं। तो I hope ये इन्फॉर्मेशन हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में दिल से स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हों चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकॉन हिट कर लीजिए। तो पहला स्टॉक है रतन इंडिया इंटरप्राइजेज, भारत की अग्रणी drone निर्माण company Throttle Aerospace System Private Limited में 60% की हिस्सेदारी ली है। 100 करोड़ इन्वेस्टमेंट का प्लान है इस सेगमेंट में, बट अभी रेवेन्यू आ नहीं रहा है, ये आगे की कहानी है। और साथ में शुरू हो रहा है 10 जून से हमारा स्टॉक मार्केट का मास्टर क्लास, जहां क्या है थॉट प्रोसेस स्टॉक को सेलेक्ट करने का, कैसे हम ऑपरेटर की तरह सोचकर इंट्राडे स्विंग में पैसा कमा सकते हैं, कैसे हम एच एन आई प्लेयर बन सकते हैं विद स्मॉल इन्वेस्टमेंट। हर एक वो राज जहां पर हम हाथ पकड़कर सिखाएंगे, बिना कमिटमेंट का रिवीजन सेशन मिलेगा, लाइव ट्रेनिंग मिलेगी, हर वो चीज़ जिसके लिए आपको लाखों पे करने पड़ते हैं वो बहुत स्मॉल फी में आपको मिलेगी। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल करें और मौका जाने ना दें, क्योंकि चल रहा है पहले कमाओ और सीखो ऑफर। मौका आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा शेयर है Zen technology. Securities purpose drone के मामले में देश की सबसे बड़ी कंपनी है। कंपनी का हेडक्वार्टर इंडिया के साथ साथ अमेरिका में भी है। कंपनी सिक्योरिटी से रिलेटेड तमाम प्रकार के प्रोडक्ट डिज़ाइन करती है, उनका निर्माण करती है। मिलिट्री के लिए simulator, driving simulator, live range उपकरण और एंटी drone सिस्टम भी बनाती है। और अगेन यहाँ पर फ्यूचर प्लानिंग के तहत drone में सबसे आगे निकलने की ख्वाहिश भी रखती है। तीसरा है डीसीएम श्रीराम इंडस्ट्री। ये कंपनी अभी तक केमिकल, शुगर और फाइबर प्रोडक्ट बनाती थी, लेकिन अभी कुछ महीने पहले ही इन्होंने तुर्की drone बनाने वाली कंपनी जायरोन डायनेमिक्स के साथ पार्टनरशिप की है। 38% स्टेक को 1 मिलियन यूएस डॉलर में खरीदा है। जायरोन डायनेमिक्स छोटे रोटरी विंग drone बनाने में माहिर है, यानी इस कंपनी का टारगेट छोटे drone बनाने पर है। चौथा है इन्फोएज। इन्फोएज ने अभी कुछ महीने पहले ही बेंगलुरु की startup sky lock drone company में इन्वेस्ट किया है। ये वही drone कंपनी है जिसके साथ स्विगी drone डिलीवरी सिस्टम का परीक्षण कर रही है। 2014 में ये स्टार्टअप शुरू हुआ था और आज भारत अमेरिका में कंपनी के हेडक्वार्टर हैं। इनकी क्लाइंट लिस्ट में 100 से ज़्यादा कंपनी है, जिनमें फॉर्चून 500 की कंपनियां जैसे Reliance infra, Tata steel, L N T, Aditya Birla group, Hindustan zinc जैसे नाम है। इन्फोएज की बात करें तो अभी तक कंपनी ऑनलाइन जॉब पोर्टल और रियल एस्टेट पोर्टल रन करती है। ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फटाफट ज़ीरोधा, अपस्टॉक, एंजल जिनके साथ भी ओपन कराना हो आप ओपन करा सकते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक है पारस डिफेंस। ये drone में काम करते हैं अपनी सब्सिडरी के साथ, साथ ही पीएलआई स्कीम में भी ये कंपनी सेलेक्ट हुई है, जो अभी तक इनके लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी आता है। तो पारस डिफेंस और जेन टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी इस रेस में आगे चल रही है। आपको क्या लगता है कौन है रेस में आगे, या कौन सी ऐसी कंपनी है जिसका नाम मैं भूल गया हूँ या मैंने छोड़ दिया है इन टॉप फाइव में? कमेंट बॉक्स में बताइए और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करके सोशल मीडिया पे दोस्त शेयर तो कीजिए। लर्निंग अर्निंग बहुत प्यारी चीज होती है, सब सीखेंगे सब कमाएंगे। Thank you so much.